Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कक्षा पाँच और कक्षा आठ के सत्रांक आप किस प्रकार से ऑनलाइन करेंगे, आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले आपको कक्षा पाँच के और आठ के आपके ऑनलाइन सत्रांक फीड करने के लिए आपको आपके विद्यालय के शाला दर्पण पर आपको लॉगिन होना है। जैसे आप लॉगिन होंगे तो आपकी जो होम स्क्रीन है वो कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगी, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ पर आपको एक नोटिफिकेशन मिलेगा और वो है तीस तीन दो हज़ार बाईस का, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलेगा कि कक्ष प्राथमिक शिक्षा कक्षा पाँच और प्रारंभिक शिक्षा पूर्णता कक्षा आठ के विद्यार्थियों के प्रवेश पत्र डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर क्लिक करें। तो इस लिंक के माध्यम से आप प्रवेश पत्र भी डाउनलोड कर सकते हैं और सत्रांक आप किस तरह से फीड करेंगे इस लिंक के माध्यम से आपको सत्रांक फीड करना है। तो चलिए हम देखते हैं। इसके लिए आपको इस लिंक पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया विंडो ओपन होगा। पूरी तरह से नया विंडो आपको इस तरह से दिखाई देगा, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहां पर आपको पुनः लॉगिन होना है। आप यहां पर नीचे देख सकते हैं कि आपको किस तरह से यहां पर लिखा हुआ है कि आपको लॉगिन एज स्कूल और एग्जाम सेंटर, क्लिक here. यहां पर आपको क्लिक here पर क्लिक करना है और पुनः आपको यहां पर लॉगिन करना है। तो चलिए अब यहां पर क्लिक करते हैं। जैसे आप यहां पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक लॉगिन विंडो आपको दिखाई देगी, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब बात करें कि आपको यहां पर कौन से यूजर नेम और पासवर्ड की सहायता से लॉगिन होना है, तो आपको वही आईडी और पासवर्ड आपके डालने हैं जो आप शाला दर्पण के आपके आईडी और पासवर्ड हैं। तो पुनः आपको शाला दर्पण के आपके विद्यालय के जो शाला दर्पण के यूजर नेम है, आपका लॉगिन नेम है और जो पासवर्ड है वो डालना है। उसके बाद आपको कैप्चा डाल करके यहाँ पर आपको लॉगिन कर देना है। चलिए हम डालते हैं और डालने के बाद देखते हैं कि किस तरह से आपका जो होम पेज है पुनः वो आपको किस तरह से दिखाई देगा। देखिए, जैसे ही आप आपके शाला दर्पण के आईडी और पासवर्ड डाल करके पुनः लॉगिन करेंगे तो आपको जो नया जो टैब है, नई जो विंडो है, वो कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगी, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहां पर आपको एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा एग्जाम एक्टिविटी। ये जो ऑप्शन है आपको यहां दिखाई देगा एग्जाम एक्टिविटी। आपको यहां पर ये जो एरो का चिन्ह है यहां पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहां पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। यहां देख सकते हैं आप exam centre wise attendance sheet. अगर आपका विद्यालय एग्जाम सेंटर है पाँच या आठ के लिए तो आप यहां से अटेंडेंस शीट डाउनलोड कर सकते हैं।
रोल नंबर की सूची यहाँ से आप सेकंड वाले ऑप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद में exam centre wise admit card अगर आपको डाउनलोड करने हैं यहाँ से, इसके बाद में स्कूल वाइज स्कूल के अगर आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने हैं तो इस ऑप्शन के माध्यम से आपको यहाँ पर स्कूल के एडमिट कार्ड आपको डाउनलोड कर लेने हैं। इसके बाद में आपको सेशनल मार्क्स एंट्री, सत्रांक की एंट्री हमें यहाँ पर करनी है, तो सत्रांक की एंट्री के लिए आपको ये जो सेशनल मार्क्स का ऑप्शन आपको दिया हुआ है सेकंड लास्ट, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। चलिए हम यहाँ पर क्लिक करते हैं। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह की विंडो आपको दिखाई देगी, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ पर आपको ऊपर ही ऊपर आपको बिल्कुल लिखा हुआ मिलेगा कक्षा पांच और आठवीं कक्षा के सत्रांक प्रविष्टि, बिल्कुल नया टैब आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपको ऑप्शन सेलेक्ट करने हैं, आपको सेलेक्ट सेशन आपको यहाँ सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको क्लास सेलेक्ट करनी है और आपका जो सब्जेक्ट है बारी बारी से कक्षा पांच में और कक्षा आठ में जो आपके सब्जेक्ट है बारी बारी से प्रत्येक सब्जेक्ट को आपको सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर आपको सत्रांक की प्रविष्टि करनी है। चलिए हम देखते हैं, यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है इक्कीस बाईस आपका जो सेशन है। इसके बाद में आपको क्लास सेलेक्ट करनी है, कक्षा पाँच या आठ जिस भी कक्षा के आप सत्रांक फीड करना चाहते हैं। हम यहाँ पर कक्षा आठ सेलेक्ट करते हैं मान लीजिए। इसके बाद में आपको यहाँ पर कक्षा आठ के जितने भी आपके सब्जेक्ट है वो आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। आपको बारी बारी से प्रत्येक सब्जेक्ट यहाँ पर सेलेक्ट करना है। मान लीजिए हमने फर्स्ट सब्जेक्ट यहाँ पर सेलेक्ट किया और सेलेक्ट करने के बाद में आपको गो पर क्लिक कर देना है। जैसे आप गो पर क्लिक करेंगे उसके सामने आपके सामने कक्षा आठ के सभी विद्यार्थियों का डिटेल आपको दिखाई देगी। आपका रोल नंबर है, नाम है, फादर नेम है और इसके बाद में आपको ये जो सत्रांक है वो भी आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। तो यहाँ पर आपको मार्क्स की एंट्री करनी है बारी बारी से, प्रत्येक बच्चे के सामने आपकी जो सत्रांक है उनकी प्रविष्टि करनी है और बारी बारी से आपको सेव पर क्लिक कर देना है। जैसे आप एक सब्जेक्ट के सत्रांक फिट कर देंगे उसके बाद में पुनः इसी प्रोसेस के माध्यम से आपको आपकी जो दूसरी कक्षा है, पांच कक्षा है, उसको भी आपको सेलेक्ट करके इसी तरह से आपको सत्रांक की यहाँ प्रविष्टि करनी है और इस तरह से आपको सभी सत्रांक की प्रविष्टि इस प्रोसेस के माध्यम से आपको करनी है। Thank you.